अब आ गया है आईटेल विजन वन, नए इंडिया का नया विजन। बड़ी स्क्रीन के साथ एंटरटेनमेंट का विजन बढ़ा, ड्यूअल सिक्योरिटी फीचर्स के साथ प्राइवेसी का विजन बढ़ा, बड़ी बैटरी के साथ अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज का विजन बढ़ा।
कि Uttar Pradesh में ठाकुर समाज की एक जाति विशेष की सरकार चल रही है। ठाकुरों के लिए काम करते हैं, कीजिए, लेकिन बाकी समाज की उपेक्षा क्यों कर रहे हैं? ब्राह्मण समाज आज की तारीख में अपने आप को अपमानित महसूस कर रहा है कि उसको लगता है उसके साथ अन्याय हो रहा है। सच बोलने पर एक पार्टी का दफ्तर बंद कराया जा सकता है, अगर सच बोलने पर देश के सर्वोच्च सदन के एक सदस्य के खिलाफ पांच जिलों में मुकदमा लिखा जा सकता है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Uttar Pradesh में हालात क्या है। यहां जो बोलेगा उसकी जुबान को बंद करने के लिए सरकार जुल्म और जाति के तमाम तरीके अपनाएगी।
Uttar Pradesh में 2022 में चुनाव होना है, अभी वक्त है, लेकिन आम आदमी पार्टी ने इसके लिए अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद और Uttar Pradesh के प्रभारी Sanjay Singh जी मौजूद हैं। Sanjay Singh जी, Uttar Pradesh की राजनीति में देखा जाता है कि जाति समीकरण एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर प्ले करता है। आम आदमी पार्टी अभी तैयारियां आपने शुरू की हैं, कितना बड़ा चैलेंज मानते हैं 2022?
देखिए, अभी तो हम लोग एक मजबूत संगठन ग्रास रूट लेवल पे अपना तैयार कर रहे हैं, गांव-गांव में अपना संगठन बना रहे हैं। और ये कोरोना की जो महामारी है, इस दौरान हमने ऑक्सीमीटर का एक अभियान चला रखा है, ऑक्सीजन लेवल चेक करने का, गांव में, बाजारों में, कस्बों में। तो मुझे लगता है कि इसके माध्यम से एक अच्छा मैसेज भी लोगों को देने का प्रयास किया जा रहा है और संगठन भी बनाने का काम हम लोग कर रहे हैं। दूसरा, जो यहाँ के बुनियादी मुद्दे हैं, जैसे अपराध बहुत चरम पर है, बिजली की बड़ी एक समस्या है, बिजली का दाम अंधाधुंध यहाँ पे लिया जाता है, शिक्षा एक बदहाली की ओर है Uttar Pradesh में, स्वास्थ्य की व्यवस्था पूरी तरीके से चौपट हो चुकी है। तो कानून व्यवस्था है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, बिजली है, पानी है, सड़कें हैं, ये जो तमाम मुद्दे हैं, फीस की बढ़ोतरी है, शिक्षा माफियाओं की लूट है, ये जो तमाम मुद्दे हैं, इनको ले, इनको लेकर भी हम लोग सतत आंदोलन और संघर्ष अपना करते रहेंगे। और कई मुद्दों पे हमने काम शुरू भी कर दिया है। अपराधीकरण आज की तारीख में Uttar Pradesh में सबसे बड़ा मुद्दा है। जंगल राज कहना भी योगी सरकार को शायद कम होगा, क्योंकि जंगल का भी कुछ कानून होता है। आज के इस राज में कोई कानून नहीं, पत्रकार सुरक्षित नहीं, पुलिस वाले सुरक्षित नहीं, व्यापारी सुरक्षित नहीं, बेटियां सुरक्षित नहीं। सुरक्षित कौन है? अपराधी सुरक्षित हैं और नेता सुरक्षित हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो अपराधी, पुलिस और नेता का जो गठजोड़ चल रहा है, उसके खिलाफ भी आम आदमी पार्टी एक आवाज को बुलंद करेगी।
आपने इधर कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा उठाया है, कई जगह आप गए भी हैं जहां पर आपराधिक घटनाएं हुई हैं।
इधर आपके ऊपर मुकदमे भी दर्ज हुए, कहा जा, जा रहा है कि आपने Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री yogi Adityanath के खिलाफ जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किया, इस पर आप क्या कहें?
देखिए, मुझे लगता है कि आ, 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 Uttar Pradesh में ये एक चलन बन गया है योगी जी का कि कोई भी विपक्ष की आवाज़ हो उसको दबा दो, मुकदमे लिखो, जेल में डालो, गिरफ्तार करो। इन चीज़ों से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। योगी जी ने पाँच जिलों में मुकदमा लिखा है। मैं उनसे कहना चाहता हूं, Uttar Pradesh में सत्रह सौ थाने हैं, सत्रह सौ थाने में मुकदमा दर्ज कराइए, पचहत्तर जिलों में मुकदमा दर्ज कराइए, लेकिन सच की आवाज बुलंद करते रहेंगे, उसमें कहीं कोई समझौता नहीं करेंगे। दूसरी बात, मैंने क्या कहा? मैंने लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा उठाया। मैंने ये उठाया कि जिस भी समाज के लोगों के बीच में जाइए, उनके बीच एक धारणा बन गई है कि Uttar Pradesh में ठाकुर समाज की एक जाति विशेष की सरकार चल रही है। आप क्या समझते हैं, क्या इस धारणा से कोई आपका फायदा होने वाला है? आप कहते हैं Ram Rajya हम लाएंगे। Ram Rajya क्या है? भगवान श्री राम ने सबरी के जूठे बेर खाए, निषाद राज ने उनको नैया पर बिठा के नदी पार कराई, भालुओं की, बानरों की, नील की, नल की, सुग्रीव की सेना बनाकर रावण का नाश किया। अपने को कष्ट में रख के जनता के हित को सर्वोपरि रखा, वो है भगवान श्री राम का चरित्र। अगर आप Ram Rajya लाना चाहते हैं तो सबके लिए काम कीजिए ना, ठाकुरों के लिए काम करते हैं कीजिए, लेकिन बाकी समाज की उपेक्षा क्यों कर रहे हैं? ब्राह्मण समाज आज की तारीख में अपने आप को अपमानित महसूस कर रहा है कि उसको लगता है उसके साथ अन्याय हो रहा है। कल ओम प्रकाश राजभर जी मेरे पास आए थे, वो बता रहे थे कि अलग अलग जातियों में ये मैसेज हो है कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है, वो चाहे राजभर हो, पाल हो, निषाद हो, मौर्य हो, कुशवाहा हो, बिंद हो, सोनकर हो, जितनी भी जातियां हैं, वाल्मीकि हो, Uttar Pradesh के अंदर इन सबको ये लग रहा है कि आज उनके साथ अन्याय हो रहा है। तो अगर आप Ram Rajya लाना चाहते हैं तो सबके हित में काम कीजिए, भेदभाव मत कीजिए। मेरा सवाल यही है, और यह सवाल एक नहीं बार बार उठाते हैं।
बीजेपी तो कहती है कि सबका साथ सबका विकास के मुद्दे पर ही काम किया जाता है।
तो कहां चरित्र में कहां दिख रहा है, आचरण में कहां दिख रहा है, कार्य प्रणाली में कहां दिख रहा है? आप बताइए, आजमगढ़ के अंदर जो एक दलित प्रधान की हत्या हुई है, उस मामले में क्या सामने आ रहा है कि वही सामंती सोच के साथ सामने अगर उठ के खड़े नहीं हुए या उसके उसको लेके जो है बैठा रह गए तो उसको लेके हिंसा हो जा रही है, हत्या हो जा रही है। तो ये ये मुझे लगता है कि ये ठीक बात नहीं है।
संजय
आप Uttar Pradesh के 24 करोड़ लोगों के लिए काम कीजिए। आम आदमी पार्टी यूपी के 24 करोड़ लोगों की सरकार चाहती है। हम किसी एक जाति, किसी एक धर्म की सरकार नहीं चाहते। और लोकतंत्र के अंदर, संविधान के अंदर किसी एक जाति, किसी एक धर्म की सरकार होनी भी नहीं चाहिए। ये किसी जाति और किसी धर्म के हित में भी नहीं है।
लखीमपुर की घटना पर आप क्या कहना चाहते हैं?
लखीमपुर की घटना एक नृशंस आ, हत्या और बलात्कार की घटना है जो अब तक बातें सामने आ रही हैं। और आ, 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 मैं क्या बताऊं आपको, जहां जहां मैं गया पिछले दिनों, मैं संजीत यादव के अपहरण और उसकी हत्या के मामले के बाद गया, मैं ब्रजेश पाल के अपहरण और उसकी हत्या के मामले के बाद गया, मैं 8 पुलिस के जवान जो शहीद हुए उनके परिवारों के पास गया, मैं जो निषाद परिवार 2 मार दिए गए पति पत्नी उनके यहाँ गया, मैं जो एक ब्राह्मण परिवार के 4 लोगों की हत्या कर दी गई गला काट के उसके परिवार से मिलने गया, मड़ियाहू में जौनपुर में मैं गया, एक छोटी सी बच्ची का बलात्कार करके उसकी हत्या कर दी जाती है, मां से मिलने गया तो मां गूंगी थी, बोल नहीं पाई। आप सोचिए कितनी पीड़ा की बात है। आज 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 ये हालत है कि Uttar Pradesh के अंदर जुल्म, जाति, अपराध, दरिंदगी की इंतहा हो गई और आप मेरे खिलाफ एफआईआर लिखा रहे हैं। आपकी पूरी पुलिस, मेरा कार्यालय बंद करा दिया आम आदमी पार्टी का कार्यालय दफ्तर, वहां पे पुलिस रात में 12 बजे जा रही है, सुबह 8 बजे जा रही है, फिर 10 बजे जा रही है। आपने गुंडागर्दी मचा रखी है।
आपका जो गोमती नगर कार्यालय जो आपने खोला था, क्यों बंद कराया? पुलिस क्यों वहां पर गई?
अब ये तो योगी जी बता सकते हैं, योगी जी बता सकते। अगर सच बोलने पर एक पार्टी का दफ्तर बंद कराया जा सकता है, अगर सच बोलने पर देश के सर्वोच्च सदन के एक सदस्य के खिलाफ 5 जिलों में मुकदमा लिखा जा सकता है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Uttar Pradesh में हालात क्या है। यहां जो बोलेगा उसकी जुबान को बंद करने के लिए सरकार जुल्म और जाति के तमाम तरीके अपनाएगी और मैं उसके लिए तैयार होकर आया।
कहा जा रहा है एग्रीमेंट नहीं था, रेंट एंग्रीमेंट, इसलिए वहां पर पुलिस पहुंची।
देखिए, बहाने तो 50 मिल जाएंगे आपको, बहाने 50 आप कर लेंगे। किसी को इतनी सक्रियता अपराध रोकने में क्यों नहीं है आपकी? इतनी सक्रियता हत्या, लूट, बलात्कार रोकने में क्यों नहीं है आपकी? एक पार्टी का दफ्तर दफ्तर बंद कराने के लिए रात में 12 बजे भी पहुंच रहे हो, सुबह 8 बजे भी पहुंच रहे हो, सुबह 10 बजे। अरे इस पुलिस को अपराध रोकने में लगाओ ना।
तो द, अब क्या करेंगे? दफ्तर कहाँ पे खोलेंगे, कैसे क्या करेंगे?
हम लोग तो आम आदमी है, सड़क पे दफ्तर खोल लेंगे, उसकी कोई चिंता नहीं है।